एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम यहाँ पर बात करेंगे जो ECI Hungary T10 का आज के दिन का दूसरा मैच होगा, जो खेला जाएगा HUN VS SWE के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा। बस आपको करना क्या है, ये जो वीडियो है ना आपको लास्ट तक वॉच करना है। ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प पहुंचाएगा। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि फाइनल टीम न्यू प्लेयर्स के स्टैट्स और ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे इसी वीडियो के, तो जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मुकाबला स्टार्ट होगा 2:45 पर, सेम ग्राउंड पर मैच है, आर्टिफिशियल विकेट है। अब हंगरी की टीम का जो पहला मैच है वो 12:45 पे स्टार्ट हो जाएगा। ये इनका आज के दिन का दूसरा मैच रहेगा और पहले मैच में इनका क्या लाइनअप आया है उसके हिसाब से मैं आपको प्लेयर के रिकॉर्ड बता देता हूँ। तो अभी जो लाइनअप आया है उस हिसाब से विनोद रविंद्रन और धरापुरेड्डी ओपन करेंगे। विनोद रविंद्रन देखो अच्छा प्लेयर है, विकेट कीपिंग करना चाहिए मेरे हिसाब से। 2023 में 18 मैच में 346, 21 का एवरेज, 3 विकेट है। बॉलिंग बहुत कम करवाता है, मेन काम बैटिंग है। धरापुरेड्डी टॉप क्लास ऑलराउंडर है, कैप्टनसी का सबसे अच्छा चॉइस है। 2023 में 18 मैच में 632 रन, 20 विकेट है, 34 ओवर डाल के। स्टेन आहूजा वन डाउन खेलेगा तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। 2023 में 13 मैच में 433 रन और 61 का एवरेज है टी टेन में, तो इससे बेटर क्या रिकॉर्ड लोगे। शेख रसिक भी पहला मैच खेल रहा है, नंबर 4 पे मेंशन है और मेरे हिसाब से 2 ओवर की बॉलिंग भी करवाने वाला है, तो शेख रसिक भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। 2023 के अंदर 9 मैच में 318 रन और 10 विकेट 18 ओवर डाल के, काफ़ी शानदार रिकॉर्ड है। जहीर सफ़ी है, 2023 में 15 मैच में 168 रन, 16 के एवरेज, उतना खास रिकॉर्ड मेरे को इसका लगा नहीं। मार्क आहूजा 2023 में 13 मैच में 76 है। दर्शन जो है नंबर 7 पर मेंशन किया हुआ है, बहुत नीचे है, तो मेरे हिसाब से अभी छोड़ के चलो। 12 में 293 रन है। अभितेश प्रसार आएंगे नंबर 8 पर, 2023 में 18 मैच में 181 रन, 14 विकेट, 31 ओवर डाल के बॉलिंग मेरे हिसाब से करवाएगा। मोइजुल हसन के नाम 2023 में 10 मैच में 189, 7 विकेट है, 20 ओवर डाल के ठीक ठाक सा ऑलराउंडर हैं। संजय कुमार 11 मैच में 13 विकेट है 2023 में, ये डेथ में बॉलिंग करवा सकता है, ध्यान रखना आज। और मोहम्मद सकलैन 17 मैच में 9 विकेट है। तो ये इनका लाइनअप आया पहले मैच का। अभी मैं यहाँ से रखूँगा विनोद रविंद्रन, धरापुरेड्डी, स्टेन आहूजा, शेख रशीक, नीचे से यहाँ पर अभितेश प्रसार और संजय कुमार मेन बॉलर है। इसके अलावा आप चाहो तो मोइज़ या फिर मोहम्मद सकलैन में से कोई एक को ट्राई कर सकते हो। बाकी सेकंड मैच पर जो बेंच पर जो प्लेयर है इनमें से अगर कोई खेलता है तो उसके स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। पावर प्ले में मेरे हिसाब से अभितेश प्रसार और मोहम्मद सकलैन आने चाहिए। डेथ में यहाँ पर संजय कुमार और अभितेश प्रसार आने चाहिए। सामने जो टीम है स्वीडन की टीम है और इनका ये पहला मुकाबला रहेगा दिन का। स्वीडन की तरफ से शेर अली और इमाल जोआक ओपन करने चाहिए। शेर अली भाई ओपन करता है, साथ के साथ पार्ट टाइम बॉलिंग भी दे देता है। सत्रह मैच में तीन सौ तिरासी रन, आठ विकेट है, तेरह ओवर डाल के। इमाल ज्वाक, इसने अभी जो ECI T10 का अभी टूर्नामेंट हुआ था ना स्वीडन में, वहाँ पर ही अच्छा खेला था। अट्ठारह मैच में चार सौ अंठानवे रन है, दो हज़ार तेईस में बढ़िया रिकॉर्ड है। अबूजार तीन मैच खेला था, ECI T10 के ही तीन मैच थे, जिसमें तिरसठ रन इसने किए थे, ठीक ठाक बैटिंग की थी इसने। सईद अहमद है नंबर चार पर मेंशन है, ये बैटिंग ही कर रहा था, बॉलिंग उतनी ज़्यादा नहीं करवा रहा था। दो हज़ार तेईस में अठारह मैच में पाँच सौ छप्पन रन, छियालीस का एवरेज, पाँच विकेट है, उन्नीस ओवर डाल के। सैमुल्ला रहमानी दो हज़ार तेईस में अठारह मैच में एक सौ उनासी, दस विकेट है, सत्रह ओवर डाल के, उतनी ज़्यादा मौका इनको नहीं मिलता। साजिब चौधरी ने भी अभी यहाँ पर ECI T10 के जो छः मैचेस हुए थे वो खेले थे, लेकिन विकेट सिर्फ दो मिले थे। खलीद जाहिद ये इनका मेन बॉलर है और ये डेथ में भी आ जाता है। दो हज़ार तेईस के अंदर ECI T10 के छः मैचेस खेले थे इसने, जिसमें अठारह रन थे और पाँच विकेट थे, दस ओवर डाल के। नज़र मोहम्मद ने दो मैच खेले थे जिसमें दो विकेट थे, ओवरऑल सात मैच में नौ विकेट है। प्रशांत शुक्ला ने छः मैच खेले थे, उसमें दस विकेट थे, सबसे अच्छे विकेट्स इसने निकाले थे। इसके बाद में जबी जाहिद ने छः मैच खेले, उसमें पाँच विकेट थे और बारह ओवर डाले थे। ज़कीर तकवी ये भी बढ़िया बॉलर है, लेकिन इसको ना अभी जो ECI T10 की सीरीज हुई ना, वहाँ पर छः मैच में सात ही ओवर मिले थे, जिसमें चार विकेट थे। अभी के लिए मैं पिक करूँगा यहाँ से शेर अली, इमाल ज्वाक, सईद अहमद, नीचे से रखूँगा खलीद जाहिद, जबी जाहिद और जकीर तकवी नहीं रखूँगा मैं, प्रशांत शुक्ला को रखूँगा। बाकी बेंच पर दो प्लेयर हैं, नसीर बलूच अगर ये खेलता है तो ये बहुत अच्छा बॉलर है, पावर प्ले में आता है, बीस मैच में इक्कीस विकेट है ओवरऑल और दो हज़ार तेईस में नौ मैच में इक्यासी बारह विकेट है। सुदेश खान दो हज़ार तेईस में चार मैच में अट्ठावन है, स्टार्टिंग ओवर डालेंगे शेर अली एन मोहम्मद, डेथ में आएंगे के जाहिद, पी शुक्ला, जे जाहिद। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट, चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपका टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है, क्योंकि फाइनल टीम आपको वहां पर मिलेगी और सबसे बड़ी बात इस मैच में ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर इंपॉर्टेंट रहेगा तो वो भी आपको वहीं पर मिलेगा। अगर आप टेलीग्राम चैनल पर डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन होना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाओगे, वहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो आप जैसे ही कमेंट पर टैप करोगे तो जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टैन आहूजा, इमाल ज्वाक को रखा है। बैटिंग सेक्शन से शेख रसिक, शेर अली और सईद अहमद को रखा है और संजय कुमार को रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन से ए धरापुरेड्डी, अभितेश प्रसाद, के जाहिद को रखा है। बॉलिंग सेक्शन से पी शुक्ला और जबी जाहिद को रखा है। Captain A Dharapureddy, vice captain Sher Ali. लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर दिया हुआ है। धन्यवाद।